हेलो दोस्तों, नमस्कार। आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel RAWAL SIR STUDY पर। दोस्तों, आपने टाइटल में, थंबनेल में देख लिया होगा कि आज अपन बात करने वाले हैं राजस्थान पुलिस उपनिरीक्षक, यानी कि राजस्थान पुलिस में जो SI की भर्ती आई है उसमें बेस्ट बुक के बारे में अपन बात करने वाले हैं कि राजस्थान पुलिस SI में यानी कि कौन-कौन सी बुक पढ़ें कि हमारा सिलेक्शन हो जाए। तो उन सारी चीज़ों के बारे में अपन बात करने वाले हैं। पहले तो बात कर लेते हैं कि इसमें आपके एक तो विशेष तौर से आपको ध्यान रखना है कि हिंदी, हिंदी में सामान्य हिंदी यानी कि हिंदी व्याकरण, और उसके बाद में दूसरा जो पार्ट है, पहला पार्ट तो हिंदी हो गया जिसमें हिंदी व्याकरण होगी, और दूसरा जो पार्ट होगा वो होगा जीके एंड जीएस। ठीक है, तो एक बार मैं थोड़ा सा आपको बताना चाहता हूँ, मैंने बैठ के आपके लिए कुछ मैटर तैयार किया है। आज आपको मैं बेस्ट बुक बताऊंगा, बहुत अच्छी किताबें आपको बताने वाला हूं। अगर आपको अच्छा लगे तो आप उनको फॉलो कर सकते हो, नहीं लगे तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, लेकिन मैं मेरे हिसाब से बता रहा हूं। ठीक है, तो समझने की कोशिश कीजिएगा। अपन केवल और केवल बात करेंगे बेस्ट बुक के बारे में। ठीक है, देखो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं। देखो एक नंबर पर आपके इसमें आएगा हिंदी। हिंदी में क्या है भाई? हिंदी में आपके हिंदी व्याकरण। ठीक है, हिंदी में क्या है? व्याकरण। हिंदी में आपके व्याकरण आएगी और 100 प्रश्न होंगे, ठीक है ना, और 200 नंबर का होगा। ठीक है, 2 नंबर पर है GK and GS. GK and GS, GK Rajasthan का होगा, इंडिया का होगा, विश्व का होगा, और जीएस, जीके एंड जीएस हो गया, यानी कि जीके हो गया, जनरल साइंस हो गई, इसमें बाद में बता दूंगा आपको डिटेल से। तो इसमें आपको पता है कि 100 क्वेश्चन है, ये 200 नंबर का होगा। कुल मिला के अगर हम बात करें 400 नंबर का पेपर है और क्वेश्चनों की संख्या कितनी है? 200। तो सीधी सी बात यह है, सीधी सी गणित ये है कि केवल हिंदी व्याकरण, केवल हिंदी व्याकरण अकेली 50% वेटेज रख रही है। यहाँ पर 100 क्वेश्चन है, 200 नंबर आप देख सकते हो। यहाँ पर केवल हिंदी व्याकरण है जो 50% वेटेज रखती है, सिलेबस को कवर कर रही है। और 50% में देखो जीके एंड जीएस पूरा का पूरा राजस्थान का जीके हो गया, भारत का जीके हो गया, जनरल साइंस भी इसके अंतर्गत आ जाएगी और इसमें रीजनिंग भी आ जाएगी। ये सारे मिलाकर एक तरफ तो ये हिंदी अकेली 200 नंबर दे रही है और एक तरफ जीके एंड जीएस सभी को मिलाकर 200 नंबर। लेकिन देखो हर सब्जेक्ट का अपना अलग-अलग महत्व होता, केवल हिंदी से नंबर नहीं आ सकता और केवल जीके एंड जीएस से नंबर नहीं आने वाला है। लेकिन हम कह सकते हैं कि अगर हमारी हिंदी मजबूत है तो हम काफ़ी हद तक सिलेक्शन तक पहुंच सकते हैं, लेकिन इनको भी हमें पढ़ना पड़ेगा। तो हम बात करते हैं सीधे सीधे, सबसे पहले अपन बात करते हैं हिंदी में। दोस्तों हिंदी व्याकरण यानी कि सामान्य हिंदी, हिंदी में अपन कौन कौन सी बुक पढ़ें। देखिए जो मुझे जानकारी मैं मेरे अनुसार बता रहा हूं, आप बिना फालतू के कमेंट मत करना।
मैं मेरे ही अनुसार बता रहा हूं, क्योंकि हर आदमी का अलग अलग तरीका होता है पढ़ने का तरीका होता और हर अभ्यर्थी को अपनी अलग अलग किताबें अच्छी लगती है, अलग अलग राइटर अच्छे लगते हैं, लेकिन मैं जो बताने वाला हूं वो बिल्कुल सिलेक्शन दिलाने वाले हैं। देखिए सबसे पहले अगर हम बात करें हिंदी, है ना, एक नंबर हम बात करें कि सर हिंदी में हम हिंदी में जो सौ क्वेश्चन है वो कैसे अटेंड करें, यानी कि कौन सी बुक पढ़ें कि हमारे सौ क्वेश्चन सॉल्व हो जाए। ठीक है, अब देखिए सबसे पहले अगर हम बात करें हिंदी व्याकरण में, तो एक आपको पता है आरबीएससी की बुक आती है, कक्षा आरबीएससी की बुक आती है, कक्षा नौ से बारह के बीच आती है, कक्षा नौ से बारह के बीच आती है, जिसका नाम है हिंदी व्याकरण एवं रचना प्रबोध। ये नाम है दोस्तों, हिंदी व्याकरण एवं रचना, हिंदी व्याकरण एवं रचना प्रबोध। देखिए दोस्तों टाइम लग सकता है वीडियो बनाने में, लंबा होगा, क्योंकि देखिए मैंने आपके लिए कितना मैटर तैयार किया है ना, ये मैंने बहुत रिसर्च किया है, उसके बाद आपको बता रहा हूं, मैं मेरे अनुसार बता रहा हूं। देखो आरबीएससी की कक्षा नौ से बारह तक की आप हिंदी व्याकरण की किताब पढ़ सकते हो, जिसका नाम है जो अभी चल रही है दो हज़ार उन्नीस बीस, है ना, जो दो हज़ार उन्नीस बीस वो चल रही है हिंदी व्याकरण एवं रचना प्रबोध। आप देख लेना, वो किताब आपको पढ़नी है, ये तो आपको पढ़नी ही होगी सबसे पहले, क्योंकि आपकी नींव को मजबूत करेगी। सबसे पहले हिंदी व्याकरण एवं रचना प्रबोध आपको पढ़नी होगी, नींव आपकी मजबूत हो जाएगी, एक नंबर तो है। अगर मान लो इसके बाद आप पढ़ना चाहो तो आपकी मर्जी है। रतनलाल गोयल नाम से एक नाम चलता है, रतनलाल गोयल, आप सभी जानते होंगे। आपको पता कि पुरानी हमारी हिंदी व्याकरण की किताब चलती थी कक्षा नौ से लेकर कक्षा बारह, जिसके राइटर थे रतनलाल जी गोयल। कक्षा नौ से बारह के बीच में हमारी हिंदी व्याकरण की पुरानी किताब चलती थी, जो अभी बता रहा हूं ये तो नई किताब, इससे पहले किताब चलती थी, आप सभी को पता होगा। उनके जो राइटर है रतनलाल जी गोयल, उन्होंने एक किताब लिखी है सुगम प्रकाशन, उन्होंने किताब लिखी है, उस प्रकाशन का नाम है, एक नाम है सुगम, लेकिन प्रकाशन है जो है च्यवन प्रकाशन, च्यवन प्रकाशन। अब भाई उस किताब का नाम क्या मैं आपको बताना चाहता हूं, देखो पूरी डिटेल से बताऊंगा, टाइम लगे लगने दो, जिसको समझना वो वीडियो को पूरा देखे, जिसको नहीं समझना वो वीडियो को अभी छोड़ सकता है। देखो यहां पर रतनलाल गोयल सुगम प्रकाशन है, ठीक है, सुगम नाम से आएगी च्यवन प्रकाशन। देखिए उस किताब का नाम क्या, उस किताब का नाम है नवीन हिंदी व्याकरण एवं रचना। देखो उस किताब का नाम क्या है, आप देख लेना, नवीन, हर बुक स्टोर पर मिल जाएगी आपको, नवीन हिंदी व्याकरण, नवीन हिंदी व्याकरण एवं रचना, ये कोई ज्यादा बड़ी किताब नहीं है, ये गाइड के रूप में आ रही। पहले ये किताब थी क्योंकि जिसके जो लेखक थे, जिसके जो लेखक थे रतनलाल जी गोयल थे, उन्होंने सुगम में जो च्यवन प्रकाशन है उसमें किताब लिखी, उसका नाम है नवीन हिंदी व्याकरण। आप उसको देख सकते हैं, ठीक है। या तो आप ये देख लीजिए, ये तो आपको देखनी होगी मूल रूप से, उसके बाद में आप इसको देख सकते हो। देखो मैं मेरे हिसाब से हिंदी की जो अच्छी अच्छी किताबें वो बता रहा हूं, जिसमें से आपको जो अच्छी लगे वो आप पढ़ सकते हो, है ना। देखो गाइड का सहारा आपको जरूर लेना पड़ेगा, लेकिन इससे पहले ये किताब तो रामबाण है भाई, इसको तो पढ़ना ही होगा, इसके बिना काम नहीं चलने वाला। ये जरूर आपको पढ़ना है, एक बार पढ़ लीजिए, ज्यादा टाइम नहीं लगेगा, आराम से पढ़ सकते हो। उसके बाद आप पढ़ना चाहो, अगर गाइड के रूप में पढ़ना चाहो तो सुगम प्रकाशन यानी हिंदी नवीन हिंदी व्याकरण और रचना की आएगी रतनलाल गोयल, ठीक है। नंबर एक बात करो, नंबर एक देखो ये तो ना ये बुक है, अब मैं गाइड की बात कर रहा हूं रतनलाल गोयल। नंबर दो, नंबर दो, नंबर दो पर आएगी आपके, अ, जैसे, अ, मनोज मिश्रा जी, आप सभी जानते होंगे उनको, मनोज मिश्रा, मनोज मिश्रा जी है, और इनका जो पब्लिकेशन है मिश्रा, मिश्रा पब्लिकेशन की आएगी, है ना, मिश्रा पब्लिकेशन। अभी हिंदी की बात कर रहे हैं, एक किताब में और बताऊंगा, जो आपको अच्छा लगे वो आप पढ़ सकते हो। देखिए आरबीएससी की हिंदी व्याकरण और रचना कक्षा 9 से 12 की, ये आपको पढ़नी होगी। उसके बाद में रतनलाल गोयल, सुगम प्रकाशन, नवीन हिंदी व्याकरण रचना, भाई आप ये भी देख सकते हो, ये तो सभी को लेनी है ना मेरे हिसाब से, आपको जो अच्छा लगे वैसे करना, लेकिन मेरे हिसाब से ये तो आपको लेनी है। उसके बाद में आप रतनलाल जी की ले सकते हो, मनोज मिश्रा की ले सकते हो। नंबर 3 doctor Raghav Prakash, doctor Raghav Prakash, doctor Raghav Prakash ji, इनकी जो किताब आती है वो पीसीपी। देखो मैं सबसे पहले हिंदी की बात करूंगा, ठीक है, क्योंकि मैं हिंदी, मैंने हिंदी कैसे मजबूत की वो बताना चाहता हूं, ठीक है। मैं क्या, देखो मैंने, देखो ये भी मैंने हिंदी व्याकरण पढ़ी है, रतनलाल जी गोयल की भी मैंने पढ़ी है, मनोज मिश्रा जी की मैं पढ़ता हूं, राघव प्रकाश जी की पढ़ता हूं। इन सभी को पढ़ने के बाद मुझे पता चला कि सबसे जो टॉप, सबसे जो बेस्ट बुक है वो डॉक्टर राघव प्रकाश है भाई। ईमानदारी से कह रहा हूं, विश्वास के साथ, विश्वास हो तो आप खरीद लेना, क्योंकि मुझे किसी के पैसे नहीं मिल रहे इनके, मैं मेरे अनुभव से बता रहा हूं। मैंने सभी किताबों को पढ़ा है, ठीक है। मैंने देखो नवीन हिंदी व्याकरण रचना प्रबोध ये भी मैंने पढ़ी है, बिल्कुल सरल, इससे आपकी नींव मजबूत हो जाएगी। और रतनलाल जी गोयल जो पुरानी चलती थी उस समय, आ, वो आती थी तो कक्षा 9 से 12 के बीच, वो मैंने पढ़ी है। और उसी प्रकार ये एक सुगम प्रकाशन के नाम से किताब आती है रतनलाल जी गोयल की, वो आप देख सकते हो, वो भी मैंने पढ़ी है। मनोज मिश्रा की बिल्कुल सरल है, मनोज मिश्रा की अगर किताब पढ़ोगे ना मजा आ जाएगा, ये मान लो आप, सरल भाषा में समझा रखिए। लेकिन सब इंस्पेक्टर बनना है तो राघव प्रकाश जी को पढ़ना ही पड़ेगा, क्योंकि राघव प्रकाश जी ने किताब को बहुत अच्छी तरीके से, बहुत ही बेहतरीन तरीके से लिखने का प्रयास किया। और उनका जो नवीन संस्करण आया 2019 में, जुलाई 2019, वो देख के लेना, बहुत बड़ी किताब है। और SI में देखो ये सौ, सौ प्रश्न अगर आपको हिंदी में तैयार करने तो ये बिल्कुल ऐसे नहीं मिल जाएंगे आपको, आपको मेहनत करनी पड़ेगी, बहुत ज़्यादा मेहनत करनी पड़ेगी, है ना। तो जो आपको अच्छा लगे वो मेरे अनुसार बता रहा हूँ। देखो ये किताब आप सभी को लेनी होगी। इसके बाद आप रतनलाल जी की ले सकते हो, मनोज मिश्रा की ले सकते हो या राघव प्रकाश जी की, लेकिन मुझे इन सभी में सबसे जो टॉप लगी वो राघव प्रकाश जी की लगी। आपको जो अच्छा लगे वो आप देख लेना। राघव प्रकाश जी के बाद में मुझे मनोज मिश्रा जी की, मनोज मिश्रा जी की जो किताब है आप पहली बार पढ़ रहे हो, बिल्कुल पहली बार पढ़ रहे हो, तो भी मनोज मिश्रा की जो किताब है वास्तव में रामबाण सिद्ध हो सकती है, जो बिल्कुल नया है, एकदम फ्रेश है। क्योंकि राघव प्रकाश जी को पढ़ने के लिए आप में पहले दिमाग की जरूरत पड़ेगी, पहले इनको पढ़ना पड़ेगा, हिंदी व्याकरण को पढ़ना पड़ेगा, उसके बाद में राघव प्रकाश जी की किताब समझ में आएगी, है ना। अगर हिंदी व्याकरण ये अच्छी है तो आप मनोज मिश्रा को पढ़ सकते हो, मनोज मिश्रा आपने पढ़ ली तो राघव प्रकाश आप पढ़ सकते हो। अगर आप सीधे सीधे राघव प्रकाश जी को पढ़ना चाहोगे तो भाई असंभव है। वैसे तो आप पढ़ सकते हो लेकिन वो सारी चीजें क्लियर नहीं होगी। मैंने मेरे अनुभव बताए, आपको जो अच्छा लगे वो आप कर सकते हो, ठीक है। तो ये हुई अपने हिंदी की बात। अब अपन जीके एंड जीएस की बात करते हैं। देखो जीके एंड जीएस की, देखो ये मेरे अनुभव है और ये मैंने इस प्रकार हिंदी को मजबूत किया। मैं भी <coughs> आप ही की तरह हिंदी पढ़ रहा हूं इसी प्रकार, क्योंकि हिंदी व्याकरण रचना कक्षा 9 से 12 भी मैंने पढ़ ली है, रतनलाल जी गोयल की भी मैंने पढ़ी है, उसके बाद में मनोज मिश्रा की शुरू से पढ़ता हूँ, अभी भी पढ़ रहा हूँ, कोई दिक्कत नहीं है। और राघव प्रकाश जी सबसे अच्छे, उनको भी मैं पढ़ता हूँ। तो आपको जो अच्छा लगे वो ऐसा कर सकते हो। अब देखिए नंबर 2 हम बात करते हैं GK and GS. GK and GS, GK and GS में हम सबसे पहले बात करते हैं कि जीके एंड जीएस यार विस्तृत लंबा, बहुत लंबा चौड़ा सिलेबस है भाई, 100 क्वेश्चन है, 200 नंबर कैसे आएंगे भाई। हिंदी में तो आप है ना एक केवल राघव प्रकाश जी को पढ़ लोगे ना तो भी 100 के आसपास पहुंच जाओगे आप, है ना। या फिर मनोज जी मिश्रा को पढ़ोगे तो भी काफी हद तक पहुंच जाओगे, क्योंकि राघव प्रकाश जी मनोज मिश्रा, क्योंकि राघव प्रकाश जी की कॉपी मान लो आप मनोज मिश्रा, लगभग लगभग मैटर मिल जाएगा। लेकिन मनोज मिश्रा की जो किताब है उसकी भाषा बिल्कुल सरल है, मजा आ जाएगा आपको पढ़ने में। और राघव प्रकाश जी क्या करेंगे, आपको मजबूत कर देंगे, सबसे ज्यादा मजबूत करेंगे राघव प्रकाश जी, ये मेरा अनुभव कहता है। अब जीके एंड जीएस में आपको क्या करना है, सबसे पहले अगर हम बात करें राजस्थान इतिहास की, अगर बात करें राजस्थान इतिहास की अगर बात करें तो देखिए जो राजस्थान इतिहास के जो फैकल्टी है, राजस्थान इतिहास की, राजस्थान आर्ट एंड कल्चर की, राजस्थान ज्योग्राफी की, जो अच्छे खासे नाम चलते उनको मैंने पूछा है, उनसे मैंने जानकारी ली है, वो क्या बता रहे हैं उसके अनुसार मैं आपको बताना चाहता हूं। उन्होंने ये बताया डॉक्टर गोपीनाथ, देखो राजस्थान इतिहास में डॉक्टर, डॉक्टर गोपीनाथ, डॉक्टर गोपीनाथ शर्मा, है ना। राजस्थान इतिहास में अगर आप चाहो तो डॉक्टर गोपीनाथ शर्मा देख सकते हो, नंबर एक। नंबर दो आता शर्मा एंड पावा, दोनों का नाम साथ में आता, शर्मा एंड पावा, शर्मा एवं शर्मा एंड पावा, शर्मा एंड पावा की आती है। देखो राजस्थान का इतिहास अगर आपको अच्छा देखना, क्योंकि देखो सब इंस्पेक्टर का पेपर है तो आर एस प्री का और आर एस प्री का जो पेपर है उसके लगभग आप मान सकते हो इसको, है ना, जीके एंड जीएस को। तो डॉक्टर गोपीनाथ शर्मा या शर्मा एंड पावा, इन दोनों में से कोई भी देख सकते हो आप, जो आपको अच्छा लगे। फिर आप अगर इसमें गाइड देखना चाहते हो, अगर इसमें गाइड देखना चाहते हो तो एक राज पेनोरमा नाम से आती है, आर एस वाले बच्चे पढ़ते सबको पता है, राज पेनोरमा, राज पेनोरमा नाम से आती है। देखो राजस्थान का इतिहास गोपीनाथ शर्मा, या तो देखो अलग अलग सभी नहीं लानी, एक किताब आपको लानी, या तो गोपीनाथ शर्मा को लेके आ जाओ, या शर्मा एंड पावा को ले लो, या राज पेनोरमा ले लो। राज पेनोरमा भी अपने आप में कम नहीं है भाई, बहुत बेस्ट है। उसके बाद में हम बात करते हैं नंबर दो, नंबर दो इसमें राजस्थान का इतिहास और संस्कृति, मतलब यह है कि राजस्थान का इतिहास भी आ जाएगा और राजस्थान का इसमें राजस्थान का इतिहास भी आ जाएगा और इसमें राजस्थान की संस्कृति भी, यानी कला संस्कृति भी आ जाएगी, कला संस्कृति। देखो देखो राजस्थान का, देखो इसी में बता रहा हूं, है तो राजस्थान का इतिहास है ना, ये केवल राजस्थान के इतिहास की आएगी अलग से। अब की बार मैं किताब बता रहा हूं वो राजस्थान का इतिहास और कला संस्कृति दोनों को साथ में दे रखा होगा। उसमें आप अगर पढ़ना चाहो तो डॉक्टर हुकुम चंद जैन, क्या क्या नाम है, एक नंबर पर नाम मुझे बताया गया है वो है doctor Hukumchand Jain, doctor Hukumchand Jain, doctor Hukumchand Jain और उनके साथ में एक है डॉक्टर नारायण लाल माली, डॉक्टर नारायण लाल माली। ये आप नाम देख लेना, नाम से मिल जाएगी आपको। भाई इतिहास में देखो तो गोपीनाथ शर्मा को ले लो, या तो या शर्मा एंड पावा को ले लो, या राज पेनोर, जो आपको अच्छा लगे। लेकिन राजस्थान का इतिहास कला संस्कृति, राजस्थान का इतिहास कला संस्कृति सभी को देखना है। <coughs> देखो राजस्थान का इतिहास और कला संस्कृति सभी को देखना है, दोनों को साथ में देखना, तो हुकमचंद जैन और डॉक्टर नारायण लाल माली, इनको आप देख सकते हो, ठीक है, नारायण लाल माली। उसके बाद में हम बात करें राजस्थान का भूगोल, ये देखो दोनों को एक ही मानता हूं ना मैं, इसको दो नंबर मान, ये दोनों एक ही चीज है। अब राजस्थान का भूगोल बहुत अच्छी तरीके से बताने की कोशिश करूंगा। राजस्थान भूगोल, ऑथेंटिक बताऊंगा जो भी बताऊंगा। राजस्थान भूगोल में अगर आप देखना चाहते हो तो डॉक्टर हरिमोहन सक्सेना जो राजस्थान ज्योग्राफी पढ़ाते हैं, जो राजस्थान ज्योग्राफी जो फैकल्टी है, उन्होंने मुझे बताया कि आप इसमें डॉक्टर हरिमोहन सक्सेना और भल्ला का नाम बता देना। तो मैं आपको बता रहा हूँ, ये सब जानकारी मेरे अनुसार नहीं, हिंदी वाली मेरे अनुसार थी, लेकिन जीके वाली जो जानकारी एक्सपर्ट के अनुसार दी गई है। तो देखो राजस्थान भूगोल डॉक्टर हरिमोहन सक्सेना, हरिमोहन हरिमोहन सक्सेना, या तो उन्होंने बताया कि या तो ये बताना किताब कि डॉक्टर हरिमोहन सक्सेना पढ़े, और हरिमोहन सक्सेना नहीं पढ़े तो doctor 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 L R Bhalla, L R Bhalla. मतलब यह है कि आप चाहो तो डॉक्टर हरिमोहन सक्सेना को पढ़ सकते हो, आप चाहो तो एल आर भल्ला को पढ़ सकते हो, मतलब जो आपको अच्छा लगे, लेकिन दोनों ने लानी, आपको एक किताब लानी, ठीक है। तो ये तो राजस्थान का इतिहास, संस्कृति और राजस्थान का भूगोल क्लियर हो चुका है। अब हम बात करते हैं, अब हम बात करते हैं राजस्थान की अर्थव्यवस्था, ठीक है भाई, नंबर चार। अब राजस्थान की अर्थव्यवस्था की हम बात करते हैं, राजस्थान की अर्थव्यवस्था। देखिए राजस्थान की अर्थव्यवस्था, जो इकोनॉमिक्स के जो टीचर हैं उन्होंने मुझे बताया कि अगर आपको राजस्थान की अर्थव्यवस्था के बारे में किताब बतानी है तो एक आरबीडी नाम से आती है, आरबीडी नाम से आती है, जिसके राइटर कौन है? लक्ष्मी नारायण नाथुराम का। क्या नाम है? लक्ष्मी नारायण, लक्ष्मी नारायण नाथुराम का, नाथुराम का, लक्ष्मी नारायण नाथुराम का, ठीक है भाई। हाँ भाई, बहुत अच्छा। देखो यहां पर हम बात कर रहे हैं कि राजस्थान की अर्थव्यवस्था, तो राजस्थान की अर्थव्यवस्था में लक्ष्मी नारायण नाथुराम का देख सकते हो। इसके अलावा उन्होंने बताया कि आर्थिक समीक्षा, और क्या देखने आपको? आर्थिक समीक्षा, आर्थिक समीक्षा बीस इक्कीस की देखनी है आपको, दो हजार बीस इक्कीस की, ठीक है भाई। देखो तो राजस्थान की अर्थव्यवस्था में आरबीडी पब्लिकेशन के नाम से आएगी लक्ष्मी नारायण नाथुराम का, और उसके बाद में आपको क्या देना है? आर्थिक समीक्षा दो हजार बीस इक्कीस ये आपको देखना होगा। बात समझ में आई यहां तक की? अब हम चलें आगे, चलो जी अब आगे चलते हैं भाई। देखो ये जीके एंड जीएस है ना, बहुत लंबा चौड़ा है भाई, बहुत लंबा चौड़ा है। हिंदी अगर आपकी मजबूत है ना, हिंदी अगर आपकी मजबूत है तो आप पचास प्रतिशत जो सिलेबस है कवर कर लोगे। उसके बाद में जीके अगर आपको ठीक ठाक होगा तो भी चलेगा, ठीक ठाक होगा तो भी चलेगा भाई। उसके बाद में मैंने बात की पॉलिटिकल वाले सर से, तो इसमें उन्होंने बताया कि राजस्थान, बात राजस्थान की हो रही है अभी, राजस्थान प्रशासन, राजस्थान प्रशासन एवं एवं राजस्थान प्रशासन एवं राजनीतिक व्यवस्था एक किताब आती है। देखिए आप कि राजस्थान प्रशासन एवं राजनीतिक व्यवस्था नाम से किताब आती है, उसके जो राइटर हैं doctor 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 Janak Singh Meena, Janak Singh Meena. मतलब यह है, उन्होंने ये बताया कि इसको आरएस वाले बच्चे भी पढ़ते हैं, ठीक है। तो राजस्थान प्रशासन एवं राजनीतिक व्यवस्था, क्योंकि राजस्थान जीके में अपना राजस्थान का इतिहास है, राजस्थान की कला संस्कृति, राजस्थान की ज्योग्राफी, राजस्थान की इकोनॉमिक्स और राजस्थान की राज व्यवस्था। राजस्थान की राज व्यवस्था में डॉक्टर जनक सिंह मीणा का नाम अच्छा चलता है, आप उसको देख सकते हो, ठीक है। देखो जी, उसके बाद में हम बात करें, देखो राजस्थान जीके अपना कंप्लीट है भाई। राजस्थान जीके में इतिहास हो चुका है, कला संस्कृति, राजस्थान का भूगोल, राजस्थान की अर्थव्यवस्था, राजस्थान प्रशासन एवं राजनीतिक व्यवस्था, राजस्थान जीके अपना कंप्लीट है। अब हम चलते हैं राजस्थान जीके के बाद, राजस्थान जीके के बाद भारत जीके, यानी कि राजस्थान जीके के बाद में भारत एवं विश्व। अब इसको थोड़ा आराम से समझना भाई आप सभी। भारत एवं विश्व जीके की अगर हम बात करें तो सबसे पहले बात करेंगे अपन भूगोल की। किसकी बात करेंगे? भूगोल, यानी कि ज्योग्राफी की। ज्योग्राफी में अपना भारत का भी आ जाएगा और विश्व का भी आएगा। अगर ज्योग्राफी आपकी मजबूत करनी है तो एक किताब का नाम है महेश कुमार वर्णमाल, महेश कुमार वर्णमाल, या फिर अगर महेश कुमार वर्णमाल को पढ़ना चाहो तो ये पढ़ लेना। इसके अलावा एक परीक्षा वाणी आती है भाई, परीक्षा वाणी एक आती है, परीक्षा वाणी की, परीक्षा वाणी बौद्धिक प्रकाशन, बौद्धिक बौद्धिक प्रकाशन। देखो भाई, मतलब यह है कि भारत का भूगोल, भारत वे विश्व का भूगोल आपको अच्छा करना है तो महेश कुमार वर्णमाल की या तो आप ये ले सकते हो या फिर परीक्षा वाणी एक बौद्धिक प्रकाशन के नाम से आती या ले सकते हो। दोनों ही बहुत अच्छी किताबें हैं अपने आप में, जो आपको अच्छा लगे वो कर सकते हो। अब नंबर दो, नंबर दो में अपन बात करेंगे भारत का इतिहास। भारत का भूगोल में क्या होगा? <clears throat> Bharat के भूगोल में भारत का भूगोल और विश्व का भूगोल भी क्लियर हो रहा है। फिर हम बात करते हैं भारत का इतिहास। अगर भारत का इतिहास है तो इतिहास वाले सर ने बताया कि कक्षा, कक्षा 12 की किताब बतानी, एक तो कक्षा 12 की किताब बतानी है। इसके अलावा उन्होंने बताया कि एक आर्य कंपटीशन, एक आर्य कंपटीशन के नाम से किताब आती है, आर्य कंपटीशन। उन्होंने क्या बताया कि कक्षा बारह की किताब तो आपको पढ़नी है। उन्होंने उसके बाद में गाइड के बारे में बताया कि आप आर्य कंपटीशन की गाइड पढ़ सकते हो, या फिर किसी के पास अगर किरण है तो आप किरण की देख सकते हो। मतलब ये कि कक्षा बारह, देखो या तो कक्षा बारह की पढ़ लो या फिर आर्य कंपटीशन को पढ़ो, ये थोड़ी सरल है, ये थोड़ी सरल है, या फिर किरण पढ़ना चाहो तो आप किरण की पढ़ लेना, जो आपको अच्छा लगे वो। सारी नहीं पढ़नी, एक लेनी आपको, जो आपको अच्छा लगे वैसा कर सकते हो। नंबर तीन, भारत की राज व्यवस्था। अभी अपन राजस्थान की राज व्यवस्था पढ़ रहे थे, अब भारत की राज व्यवस्था पढ़ेंगे, यानी भारत का संविधान। भारत की राज व्यवस्था में एम लक्ष्मीकांत, क्या पढ़ना आपको? एम लक्ष्मीकांत, बस ये देखो। तो भारत का भूगोल महेश कुमार वर्णमाल को देख सकते हो, अगर ये नहीं देखो तो परीक्षावाणी को देख लो, दोनों में जो आपको अच्छा लगे वैसा कर सकते हो। इतिहास में कक्षा बारह देख सकते हो, या फिर आपको थोड़ा सरल समझना तो आर्य कंपटीशन मेरे हिसाब से ठीक है सबसे। कक्षा बारह को छोड़ो, किरण को छोड़ो, आर्य कंपटीशन मेरे हिसाब से थोड़ी ठीक है क्योंकि ये थोड़ी सरल है। फिर आपकी जो मर्जी वैसा करो, तीनों ही सबसे बढ़िया। राज व्यवस्था में उन्होंने एक किताब बताया कि एम लक्ष्मीकांत को पढ़ना है। यहां तक तो जीके हुआ, ये जीके राजस्थान और भारत का जीके कंप्लीट हुआ, देखो कितना लंबा चौड़ा है। उसके बाद में विज्ञान व प्रौद्योगिकी, विज्ञान व प्रौद्योगिकी, इसमें विज्ञान व प्रौद्योगिकी में बताया है स्पेक्ट्रम की। इसमें आप स्पेक्ट्रम पढ़ सकते हो, अगर स्पेक्ट्रम नहीं पढ़ सकते हो तो आप लूसेंट। देखो विज्ञान और प्रौद्योगिकी में स्पेक्ट्रम सबसे अच्छी चल रही है, आप इसको देख सकते हो। अगर ये नहीं देखना चाहो तो आप लूसेंट को देख सकते हो, दोनों नहीं देखनी, कोई एक देखनी है आपको, ठीक है। अब हम बात करते हैं सबसे बाद में रीजनिंग की। हाँ, इसके अलावा एक चीज और बताई गुरुजी ने कि विज्ञान में आप स्पेक्ट्रम देख सकते हो, लूसेंट देख सकते हो, लेकिन पहले क्या देखना, उन्होंने बोला है कि पहले आपको आरबीएसई, आरबीएसई, आरबीएसई कक्षा, आरबीएसई, आरबीएसई कक्षा, कक्षा 6 से 10 तक, आरबीएसई कक्षा 6 से 10 तक की विज्ञान की किताब आपको देखनी होगी। और विशेष तौर से आरबीएसई कक्षा 6 से 10 तो देखनी ही है, लेकिन विशेष उन्होंने बताया है कि कक्षा 9 से 10 तो आपको देखनी ही होगी। अगर आपको साइंस मजबूत करनी है तो कक्षा 6 से 10 थोड़ा बेस मजबूत हो जाएगा, ठीक है, लेकिन 9-10 तो आपको पक्का देखना पड़ेगा। अगर आप ये देखते हो तो अच्छी बात है। और इसके बाद में लूसेंट देख सकते हो, स्पेक्ट्रम, ठीक है, जो आपको अच्छा लगे वैसा करो, लेकिन मैंने, मेरा उद्देश्य आपको जानकारी देना है। कक्षा 9 से 10 तो आपको देखनी है, लेकिन कक्षा 6 से लेकर 10 तक आप देख सकते हो, आपके पास टाइम है तो, लेकिन 9-10 को पक्का देखना पड़ेगा आपको, क्योंकि आपको पता है कि साइंस के क्वेश्चन बहुत डीपली पूछे गए हैं सब इंस्पेक्टर में। उसकी बाद बात करते हैं अपन रीजनिंग की।
अगर आपको रीजनिंग मेरे बहुत सारे वीडियो मिल जाएंगे आपको रीजनिंग में, है ना, रीजनिंग में मेरे बहुत सारे वीडियो मिल जाएंगे, आप उसको देख लेना। अगर आप किताब देखना चाहो तो यहाँ पर मैं दो किताब का नाम लेना चाहूँगा। एक है रामनिवास मथुरिया, जो आप सभी जानते होंगे, राजस्थान में जाना माना नाम है। एक तो रामनिवास जी मथुरिया साहब का नाम चलता है, और एक अभी अभी मार्केट में धूम मचा रखी है मीठालाल सर ने। मीठालाल सर, मीठालाल सर की किताब आती है, बहुत जबरदस्त मीठालाल सर की किताब आ रही है भाई। देखो, क्योंकि रामनिवास मथुरिया साहब की किताब आप सभी जानते हैं, लेकिन अभी मीठालाल सर की किताब है, बहुत बड़ी किताब है, बहुत मज़ेदार और सरल भाषा में समझाई है। और सर ने मुझे गिफ्ट भी किया था, वो किताब मेरे पास है, अभी बता दूंगा मैं आपको। तो मीठालाल सर की किताब है और सुगम चवन प्रकाशन में आएगी। इस किताब का नाम है सुपर रीजनिंग, ये नाम है भाई किताब का, सुपर रीजनिंग चवन प्रकाशन। वैसे आप है ना कोई भी बुक स्टोर पर जाओगे तो रीजनिंग की मीठालाल सर की किताब देना तो आपको दे देगा मीठालाल सर, या तो आप बोल देना मीठालाल सर की किताब चाहिए, ये सुपर रीजनिंग मीठालाल सर, या चवन प्रकाशन मीठालाल सर, या फिर सुगम मीठालाल सर, कुछ भी बोल देना आपको किताब मिल जाएगी, बहुत अच्छी किताब है, ठीक है। तो ये हो गई अपने रीजनिंग की बात। तो भाई मैंने मेरे हिसाब से बताने की फुल कोशिश की है, कुछ जानकारी मैं मेरे हिसाब से बता रहा हूँ और कुछ जानकारी एक्सपर्ट के द्वारा, जो हिस्ट्री के जानकार हैं, जो हिस्ट्री पढ़ाते हैं काफ़ी सालों से, पढ़ा भी रहे हैं, और आर्ट एंड कल्चर वाले सर, ज्योग्राफी वाले सर, ये तो राजस्थान का और भारत और विश्व का, ये जितनी भी जानकारी जीके एंड जीएस की जानकारी मेरी ओर से नहीं दे रहा हूँ। जीके एंड जीएस की जानकारी एक्सपर्ट के द्वारा, जो अच्छा खासा नाम चलता, उनके द्वारा दे रहा हूँ मैं आपको। मतलब मान लीजिए वही जानकारी दे रहे हैं आपको, है ना, उन्होंने मुझे बताया और मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है। देखो भाई, तो मेरे हिसाब से रीजनिंग में आप मथुरिया साहब के ले सकते हो, या मेरे वीडियो देख लेना, किसी को लेने की जरूरत नहीं, क्योंकि चार पांच क्वेश्चन आने वाले हैं, वैसे ही पांच क्वेश्चन से ज़्यादा आते नहीं है, ठीक है, आप जानते होंगे। तो मीठालाल सर की किताब देख सकते हो, सुपर रीजनिंग बहुत अच्छी किताब चलती है मार्केट में, बहुत अच्छी है, ये देख सकते हो। तो देखिए, rajasthan police sub inspector यानी SI में सबसे इंपॉर्टेंट जो सब्जेक्ट मुझे लगा वो है सामान्य हिंदी। कैसे? क्योंकि सामान्य हिंदी अगर आपकी मजबूत होगी तो पचास प्रतिशत का जो सिलेबस है वो सामान्य हिंदी अकेली कवर कर रही है, और हिंदी अपन आसानी से कर सकते हैं। हिंदी स्कोरिंग सब्जेक्ट है, इसमें आप अच्छे स्कोर कर सकते हो। जैसे माध्यमिक शिक्षा बोर्ड की आरबीएससी की, यानी माध्यमिक शिक्षा बोर्ड की कक्षा 9 से 12 अभी जो 19-20 में जो चल रही है वो किताब आप जरूर देखनी है, उससे आपका बेस मजबूत हो जाएगा। उसके बाद माध्यमिक शिक्षा बोर्ड की जो किताब दे रखी है उसके बाद आपको क्या करना है, क्योंकि 5-6 दिन में आप पढ़ सकते हो, उसको आराम से पढ़ सकते हो और धीरे-धीरे पढ़ोगे, सभी सब्जेक्ट को टाइम दोगे तो 10-15 दिन मान लो, धीरे-धीरे पढ़ोगे, एक दिन में एक टॉपिक दो टॉपिक ऐसे करोगे तो 10-15 दिन में हिंदी हो जाएगी। वैसे उसको पढ़ने के बाद आप राघव प्रकाश जी को ले सकते हो, मनोज मिश्रा की किताब ले सकते हो या फिर रतनलाल जी गोयल की ले सकते हो। लेकिन मेरा अनुभव कहता है, मेरा अनुभव कहता है कि अगर आप माध्यमिक शिक्षा बोर्ड की किताब को अगर कवर कर लेते हो एक बार में, तो उसके बाद राघव प्रकाश जी की बेस्ट होगी मेरे हिसाब से। वैसे तो आप सब जानते हैं राघव प्रकाश जी का नाम ही काफ़ी है, तो राघव प्रकाश जी की बुक देख सकते हो, मनोज मिश्रा की देख सकते हो, उसके बाद में रतनलाल जी गोयल, क्योंकि मैं इन सभी की किताबें देख चुका हूँ, तो आप देख सकते हो आराम से, जो आपको अच्छा लगे वैसे करो। हिंदी की जानकारी मैं मेरी ओर से दे रहा हूँ और जीके एंड जीएस की जानकारी सर के द्वारा बताई गई है, तो मैं आपको देने की पूरी कोशिश कर रहा हूँ। उम्मीद करता हूँ कि आज का जो वीडियो बहुत अच्छा लगा होगा। अगर आपको अच्छा लगे तो इस वीडियो को लाइक करना। देखो यार, बहुत मेहनत की आपके लिए, है ना। हर फैकल्टी को मैंने फ़ोन कर कर पूछा उनसे, हर फैकल्टी को, ठीक है। और उसके बाद में मैंने आपके सामने देखो फ़ोन करने के बाद हर सब्जेक्ट का मैंने यहाँ पर मैटर तैयार किया आपके सामने, ठीक है। हिंदी वाला तो मैं मेरी ओर से कर रहा हूँ, बाकी वाला जो मैटर है साइंस वाले सर से बात की, राजस्थान के इतिहास, हाँ, भारत का इतिहास, भारत के भूगोल वाले सर से, राजस्थान के भूगोल, देखो सब फैकल्टी अलग अलग होती है, उनका अनुभव है वो मुझे बताए तो मैं आपके सामने लिख रहा हूँ। राजस्थान की राज व्यवस्था में अलग है, है ना। उसके बाद में भारत की राज व्यवस्था, वो भी मैंने आपके सामने बहुत सारी मेहनत की आपके लिए। तो यार एक लाइक तो आपका बनता है, अगर अच्छा लगे तो कर देना यार, अच्छा नहीं लगे तो मत करना, जो आपको अच्छा लगे वैसा कर देना। तो उम्मीद करता हूँ कि सेशन आपका बहुत अच्छा रहा होगा, और अगर अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना। सभी को नमस्कार।